दोस्तों ये देखिए, तो ये NimbuKiCutting जो आप देख रहे हैं तो ये पिछले बरसात में इसे कटिंग को जो है लगाया था। तो देखिए तो इतनी बड़ी हो गई है, करीब ये जो है तीन चार फीट जो है बड़ी हो गई है ये कटिंग। तो इसको लगाने का जो है सही समय जो है तो ये बरसात के मौसम में अगर आप लगाते हैं तो ये बहुत ही आसानी से जो है लग जाती है। तो देखिए इसमें नए नए पत्ते जो है निकल आए हैं। तो ये जो है ज़मीन में लगाई थी, तो आप चाहें तो गमले में भी लगा सकते हैं और आप चाहें नर्सरी बैग में भी इसको लगा सकते हैं। तो देखिए ये छोटी सी कटिंग थी इतनी सी, तो इसके बाद जो है तो इसके साइड से जो है एक ब्रांच निकली और जो है ये ऊपर चली गई है। तो जो ऊपर गई है तो कटिंग जो है जब भी आप लें तो कम से कम चार से पाँच इंच की लें और उसमें दो तीन बर्ड जिसमें कि पत्ते निकलते हैं तो वो हो, ज़रूर होनी चाहिए, ताकि जो है एक बर्ड अगर एक जगह से अगर पत्ते नहीं आते हैं तो दूसरी जगह से आप पत्ते जो है निकल आए हैं। तो इसको किस तरह से लगा सकते हैं बरसात के मौसम में, तो ये जो है आप वीडियो तो अंत तक बने रहें। तो आप जो है पूरा वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो घर में ही बहुत ही आसानी से जो है तो नींबू के पौधे आप तैयार कर सकते हैं, वो भी कटिंग के द्वारा। तो कटिंग के द्वारा जो है तैयार करने से सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि कम समय में जो है ये फ्रूट देने लग जाते हैं। तो ये एक या दो साल में, दो साल में जो है तो ये फ्रूट देने लायक हो जाते हैं। तो इनमें फ्रूटिंग आ जाती है। और दो अगर आप सीड से ग्रो करते हैं तो सीड से ग्रो करके जो पौधे तैयार होते हैं वो कम से कम सात आठ साल उसमें लग जाते हैं। तो कटिंग और एयर लेयरिंग का यही सबसे बड़ा जो है फ़ायदा होता है। तो देखिए तो ये किस तरह से करना है, तो इसके लिए जो है तो जब भी आप NimbuKiCutting लगाएं या किसी भी फ्रूट प्लांट की कटिंग लगाएं तो जैसे कि हर वीडियो में बताता हूं कि ऐसे प्लांट से जो है उसकी ब्रांच लेनी है जिसमें पहले से फ्रूट आते हो। तो देखिए इसमें जो है जिस प्लांट से लिया तो उसमें ये नींबू पहले से ही आया हुआ है। तो ये नींबू का जो ब्रांच से ये तोड़ने का मन तो नहीं कर रहा था, लेकिन आपको दिखाने के लिए जो है तो ये मुझे जो है यहाँ से रिमूव करनी पड़ी। और इसके बाद जो है तो इसकी ये सारे पत्ते जो है रिमूव करने पड़ेंगे। तो इसको नीचे से जैसे यहाँ से कट कर देना है और जहाँ से ये पत्ते निकलते हैं वहाँ उससे जो है थोड़ा सा ऊपर करना है, वो डायरेक्ट वहीं पर नहीं करना है क्योंकि जो बर्ड होती है तो वहाँ से जो है तो नहीं तो पत्ते जो है नहीं निकल पाएंगे। तो इस तरह से सारे पत्ते इसके रिमूव कर लीजिएगा इस तरह से। तो सारे पत्ते रिमूव करने के बाद और कटिंग जो है ये पाँच छः इंच की है, तो इसी तरह की जो है कटिंग लेनी है। और कटिंग जो है बिल्कुल नई भी नहीं लेनी है, जो ग्रीन कलर की होता है इसी तरह से जिस तरह से आप देख रहे होंगे ये ब्राउन कलर की हल्की, तो इस तरह से एक साल की ब्रांच आपको लेनी है। और ऐसी लेनी है कि जिसमें से पहले से फ्रूट आते हों उसी प्लांट से लेनी है। और सीड जिसमें फल नहीं आते हैं उससे ब्रांच नहीं लेनी है, क्योंकि अगर आप उससे लेते हैं उससे कटिंग तैयार करते हैं तो उसका जो है आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। तो इस तरह से नीचे से जो है इसको छील लेना है तो हल्का सा। उसके बाद जो है तो आप चाहें तो इसमें रूटिंग हार्मोन के तौर पे जो है तो एलोवेरा जेल आप ले सकते हैं। वैसे जो है रूटिंग पाउडर भी आता है उसे भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसमें लगाऊंगा रूटिंग हार्मोन जो है एलोवेरा। तो एलोवेरा जेल इसमें हमने लगा लिया है, डिप कर लिया है। और उसके बाद डायरेक्ट इसमें ये जो नर्सरी बैग में पहले से मिट्टी भरी थी, नॉर्मल गार्डन की मिट्टी है, तो डायरेक्ट इसमें नहीं लगाना है, पहले इसमें डिप करके डायरेक्ट ये मिट्टी में जो है नहीं करना है, किसी लकड़ी या ये चाकू की मदद से जो है इसमें पहले छेद करना है, उसके बाद जो है इसमें जो है ये कटिंग लगा देनी है। अगर आप डायरेक्ट लगाएंगे तो इसको जो जेल है या रूटिंग हार्मोन है तो वो जो है मिट्टी में जो है मिल जाएगा, तो इससे जो है तो फ़ायदा नहीं होगा। तो एलोवेरा जेल जो है तो बहुत ही अच्छा जो है रूटिंग हार्मोन का जो है काम करता है। तो इस तरह से लगाने के बाद जो है तो इसमें पानी ज़रूर दीजिएगा। ये मिट्टी पहले से गीली है, इसमें थोड़ा सा ही अगर पानी देंगे तो इसमें जो है, नहीं तो आप अच्छे से पानी देके तो ऐसी जगह पर रखिएगा और उसके बाद छायादार स्थान पर रखना है इस, इस बैग को जो है छाया के, जहाँ छाया आती डायरेक्ट धूप वाली जगह पर नहीं रखना है। उसके बाद इसको कवर कर दें। कवर करने से ये होता है कि इसके अंदर जो है बारिश का पानी नहीं जाता है, जिससे कि ये कटिंग जो है ख़राब होने के चांस कम हो जाते हैं। अगर इसके अंदर बारिश का पानी या हवा चली जाती है तो ये कटिंग जो हमारी फेल हो जाती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और अधिक से अधिक जो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि इसी तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन जो है समय समय पर आपको मिलता है।